मैं जब चुनाव के मैदान में था तो मुझे पत्रकारों ने पूछा था कि आपकी विदेश निती कैसी होगी और मैं देख रहा था कि चुनाव के समये पत्रकार बहुत बुद्धिमान होते हैं और बड़े चतूर भी होते हैं तो जब मैं चुनाव अभियान करता था तो उनको मानूम था कि मोदी की विक्नेशिस क्या है वो बराबर लेकर क्याते थे तो उनको लगता था कि ये गुजराच जे-जे छोटे राज में काम करता है इसको हिंदुस्तान का कोई अनुभव नह नहीं है तो मुझे वो हर दूसरे तीसरा सवाल गुमापिरा कर गे विदेश निती पर ले आते थे अब उस समय में चुनाव के कैम्पेंड में था मैं उनको विदेश निती क्या समझाओं लेकिन वो बराबर पकड़ लेते थे और उनको समझ आता था कि इसमें ये बंदा वीख है और वो गुमा फिर आकर मुझे भई ले जाते थे तो फिर मैं इतना ही कहता था कि देखिये भाई जब हम इस जिम्मेवारी को निर्वाह करने की नौबद आएगी तब क्या करना देखेंगे लेकिन मैं इतना विश्वात देता हूँ नहीं हम आख जुकाकर के बात करेंगे और नहीं हम आख दिखाकर के बात करेंगे हम दुनिया से आख मिलाकर बात करेंगे आज आज अठारा महने के बाद मेरे प्यारे देश वाजियों मैंने जो वादा किया था उसको निभाया है न हिंदुस्तान आख जुका करके बात करता है न कभी हिंदुस्तान किसी को आख दिखाने की कोशिश करता है लेकिन हिंदुस्तान आत्म विश्वात से भरा हुआ है वो आख मिला करके बात करता है